इस Bihari Style aloo ki bhujia का टेस्ट इतना डिफरेंट है कि आपको सिंपल वाली भुजिया से कहीं ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। पूड़ी हो, पराठे हो, दाल चावल हो, आपके हाथ नहीं रोकेंगे। इतना सिंपल, इतना ज़बरदस्त तरीका मैंने बताया है कि आप हमेशा भी Bihari Style aloo bhujia ही बनाना पसंद करेंगे। चलिए बनाते हैं। जिसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन बढ़िया से बड़े साइज़ वाले आलू को अच्छे से वॉश कर कर छील लिया था। छीलने के बाद ऐसे इस तरीके से बिल्कुल पतला पतला कट किया है, लंबा लंबा। तो इस aloo bhujia में जब भी हम कोई भी भुजिया बनाते हैं तो उसे लंबा लंबा और पतला पतला कट करते हैं, तो इसका टेस्ट ना बहुत ही बढ़िया आता है। अब जब भी बिहार में aloo bhujia बनाते हैं ना तो वो मस्टर्ड ऑयल में बनाई जाती है। यकीन मानिए बहुत डिफरेंट टेस्ट है, पर टेस्ट ऐसा है ना कि आप खुद को रोक नहीं पाओगे। तो एक बड़ा चम्मच तेल लिया, उसमें एक चम्मच मेथी, छोटा चम्मच लिया था, एक छोटा चम्मच जीरा के और तीन मैंने रेड चिली ली है। देखिए बस अब देखिए बिना मसालों के बनेगी, बस थोड़े से मसाले पड़ते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं पड़ता और इतनी ज़बरदस्त लगती है। अब इसको हमें क्या करना है, पहले अच्छे से लो फ्लेम में भूनना है ताकि कोई भी मसाले हमारे जले ना। बढ़िया सी मेथी रेड रेड हो गई है तो अब मैंने क्या किया, इसमें आलू डाल दिया है और इतनी सिंपल इतनी जल्दी बन जाती है। तो बस हमें क्या करना है, इसको मिक्स करते जाना है आलू डालकर और हमें इसको मीडियम फ्लेम में भुनते भी जाना है और मिक्स करते जाना है। आप देखो ये थोड़ी देर बाद इसका कलर चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब ये कुक होना स्टार्ट हो जाएगी। और अभी आप देख सकते हैं अच्छा सा कुक होना स्टार्ट हो गया है, तो उसको थोड़ा सा ढक देते हैं तीन से चार मिनट के लिए, तब तक मसाला रेडी करते हैं। तो ये है हमारा छोटी चम्मच, बहुत ही छोटी चम्मच मैंने लिया है यहाँ पे काली मिर्च का और चार से पाँच के लिए लहसुन की, ज़्यादा नहीं लिया, थोड़ा सा पानी डाल के बस इसका पेस्ट बनाएंगे। तो जब बिहार में aloo bhujia इसी पेस्ट को डाल के बनाई जाती है, ये पेस्ट से ही ना सारा aloo bhujia का जो टेस्ट है ना बिल्कुल बदल जाता है। बट अभी गर्मियों का टाइम है ना, तो मैंने बहुत कम काली मिर्च और लहसुन लिया है, ठंड में आप थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं। फिफ्टी परसेंट बहुत अच्छे से कुक हो चुकी है, तो अब हमें में हल्दी पाउडर डाल देना है यहीं पर, साथ में नमक डाल देना है और कोई भी स्पेशल मसाला नहीं डालना है। बस ये लहसुन और काली मिर्च वाला जो पेस्ट बनाया है ना मैंने, ये डाल देना है और बस सारी चीज़ों को मिक्स करना है। और देखते ही देखते आपकी ना ये भुजिया तैयार हो जाएगी। ना धनिया पाउडर, ना गरम मसाला, ना कोई रेड चिली पाउडर, कुछ भी नहीं डालना है आपको। ये काली मिर्च और लहसुन से इसका इतना ज़बरदस्त फ्लेवर आने वाला है ना, कितना सिंपल है, बिना मसालों के बन जाती है। इसको ढक देते हैं तीन से चार मिनट, ज़्यादा नहीं ढकेंगे नहीं तो ये गल जाएगी। और अभी ये देखिए एकदम खिली खिली बहुत ही क्रंची, अब इसका कलर देखिए बिल्कुल रेड रेड हो गया है, बिल्कुल क्रंची तरीके से फ्राई हो गई है, एकदम खिली खिली बनी है। तो बहुत ही टेस्टी ये आपकी aloo ki bhujia तैयार है। और बस इसको आपको क्या करना है, बंद कर देना है गैस को। लास्ट में थोड़ी सी धनिया की पत्ती डालेंगे। अब यकीन मानिए एक बार ये डिफरेंट स्टाइल की aloo bhujia ट्राई करके देखिए। आपने जीरा वाले aloo bhujia या मसालों वाले aloo bhujia बहुत ट्राई करे होंगे, ये बहुत ही डिफरेंट टेस्ट के साथ तैयार होती है, लेकिन आप अपने हाथ को रोक नहीं पाओगे, गारंटी मैं लेती हूँ।
पराठे हो, दाल चावल हो, आप उसके साथ खा के देखिए, पूड़ी के साथ खा के देखिए। तो ये टिफ़िन में बच्चों को देना है, आप इस तरीके से aloo bhujia बना सकते हो। कभी ट्रैवल कर रहे हो ना, बहुत ही क्विक टाइम में ये aloo bhujia बनके तैयार हो जाती है और बहुत कम मसालों में। तो गर्मियों में इस रेसिपी को आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। बिहार का बहुत ही नए तरीके से बनने वाला ये aloo bhujia आपको कैसा लगा, पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं ऐसी टेस्टी रेसिपी के साथ।